देखो, जब एक बर्ड अगर कहीं से खाना लाता है अपने बच्चों के लिए तो वो भी कंफ्यूज हो जाता है। खिलाना किस बच्चे को है? वो बर्ड उसी बच्चे को खिलाता है जो बच्चा खाना खा के हजम ना कर पाए। ऐसा इसलिए क्योंकि जब ये बच्चा पूप करता है तो वो बर्ड उस पूप को खा लेता है, क्योंकि इन बर्ड का मानना है छोटा बच्चा खाना खा के हजम नहीं कर पाता है और उन पूप में प्रोटीन वैसे ही रहता है, इसीलिए ये बर्ड इन पूप को खाते हैं।